ये कुछ तस्वीरें आप काफ़ी दिनों से सोशल मीडिया पर I am sure ज़रूर देख रहे होंगे। अलग अलग टीवी चैनल्स, अलग अलग ट्विटर हैंडल, सब लोग अलग अलग ये सारे पिक्चर्स जो हैं कवर कर रहे हैं, क्योंकि ये एक बहुत ही बड़ी बात है और आप कहीं ना कहीं कह सकते हो एक बहुत ही बड़ा मुद्दा है जो इस टाइम पर protest के रूप में चल रहा है हमारे देश की कैपिटल में। आप सभी को पता है wrestlers जो हमारे देश की पहचान होते हैं, जो हमें ओलंपिक्स में मेडल लाकर देते हैं, हमारे देश की शान होते हैं, आजकल उनको एक अलग ही रेसलिंग जो है लड़नी पड़ रही है, जो कि है सिस्टम के खिलाफ। आज के सेशन में जो ये protest चल रहा है इतने महीनों से, महीने इसलिए क्योंकि ये आज से नहीं January से चल रहा है और आज हम मई एंड पे खड़े हैं, मई एंड पे खड़े हैं, तो इतने महीनों से एक protest चल रहा है। क्या है ये protest, क्यों है, इसकी तह तक जाएंगे, सारा मुद्दा डिटेल में समझेंगे। हेलो एवरीवन, मेरा नाम पिंकी है और मैं आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ adda247 पर। शुरू करते हैं तो हाँ जी, सो, आप सभी को पता है हमारे देश ने जो है बहुत सारे wrestlers हमें दिए हैं, चाहे वो गामा पहलवान हो, दारा सिंह हो, जिन्होंने बहुत अच्छे अच्छे बेस्ट जो wrestlers हैं दुनिया के उनको हरा दिया है। बट आजकल जो है इन सभी लोगों को एक अलग ही फाइट लड़नी पड़ रही है। एक लाइन में समझे तो ये जो पूरा मुद्दा है ये है सेक्सुअल सेक्सुअल हैरेसमेंट का। आप सभी को पता होगा कि Wrestling Federation of India, जिसको हम WFI भी बोलते हैं, उसके जो president है हमारे देश में वो है भूषण शरण सिंह, Brij Bhushan शरण शरण सिंह, जिसके खिलाफ sexual harassment का जो है केस दर्ज हुआ है। यहाँ पर जितनी भी फीमेल आप बोल सकते हैं कि हमारी रेसलिंग टीम में है, उन्होंने इनके खिलाफ एक केस दर्ज करवाया है और तब से अब तक ये सारा मुद्दा चल रहा है। आगे बढ़ने से पहले मैं आप सभी को बता दूं कि हमारे देश में एक एक्ट है जिसका नाम है पोश एक्ट। उसका सेक्शन नंबर चार ये कहता है कि कोई भी ऑफिस हो, कोई भी ऑर्गेनाइजेशन हो जिसमें 10 या 10 से ज़्यादा लोग काम करते हैं, उनको एक अपनी इंटरनल कमेटी बिठानी पड़ेगी जहां पर ये शिकायतें दर्ज करी जा सके। अगर ऑफिस में या फिर वर्क प्लेस में किसी भी लेडी के अगेंस्ट, किसी भी लड़की के अगेंस्ट कोई भी सेक्सुअल हैरेसमेंट का केस होता है तो वो जाकर उस कमेटी में अपनी कंप्लेन दर्ज करवाई जा सके। एक चौंका देने वाली खबर इंडियन एक्सप्रेस ने यहां पर रिपोर्ट करी है, जहां पर इंडियन एक्सप्रेस कहता है कि not just wrestling, half of the national sports federation don't have sexual harassment panel mandated by law, कि जो हमारे कानून ने बोला हुआ है कि ऐसे ऐसे हमारे पास कमेटी होनी चाहिए, रेसलिंग तो छोड़ो, हमारे देश में आधे से ज़्यादा, half of the national sports, आधे नेशनल स्पोर्ट्स में ही यहाँ पर ऐसी कोई फेडरेशन या फिर ऐसी कोई कमेटी नहीं है। तो ये अपने आप में एक चौंका देने वाली बात है। इसको मद्देनजर रखते हुए हम आगे का पूरा जो है सेशन लेने वाले हैं। तो कहानी कहाँ से शुरू होती है? कहानी शुरू होती है जी January से।
जहां पर इन लोगों ने, इन कुछ लड़कियों ने स्पेशली जो मेजर फेस है उनका भी मैं आपको नाम बताऊंगी, इन्होंने protest करना शुरू किया January में। January में इनको कुछ बोल दिया गया कि ठीक है हम आपकी बातों को सुनेंगे वगैरह वगैरह, तो इन्होंने अपना protest बंद कर दिया था। पर इनकी बातों को ऑफकोर्स नहीं सुना गया, इसलिए इन्होंने अब फिर से protest शुरू किया है। सो, ये protest है जहां पर आप सभी यहाँ पर जो है देख सकते हैं, हाँ, जहां पर ये कहती हैं कि ये जो है बोलती है, ये एक्यूज करती हैं Brij Bhushan Sharan को सेक्सुअली अब्यूज करने के लिए कि जी इन्होंने हमें, इसने जो है बहुत सारी लड़कियों को सेक्सुअली अब्यूज किया है और इन पर जो है मिसबिहेवियर का भी ये चार्ज लगाती है। और ये भी कहती हैं, बहुत सारे जो wrestlers हैं ये भी कहते हैं कि Indian federation, Indian wrestling federation के जो कैंप है उनको जानबूझकर लखनऊ में लगवाया जाता है क्योंकि लखनऊ में इस इंसान का घर है। उसके साथ साथ बहुत सारे और आरोप लगाए गए हैं, जैसे रूल्स के साथ फेरबदल करना, ह्यूमिलिएट यानी जो है बेइज्जती करना इन wrestlers की, और यहाँ तक कि अगर इसके खिलाफ बोलने की कोशिश करी गई तो थ्रेटन करना कि हम तुम्हें जो है, मैं तुम्हें जो है यहाँ यहाँ पर थ्रेटन टू किल देम, तो ये बेसिकली ये ऐसी धमकी भी दी जा रही है। अब देखिए इसका दूसरा पहलू भी मैं आपको डिस्कस करने वाली हूँ, मैं आपको बताने वाली हूँ, चिंता मत करिए, ठीक है। चलिए, सो मैंने आप सभी को बताया January में ये मैटर शुरू हुआ था, तो इस मैटर को देखते हुए हमारे यहाँ पर एक कमेटी बिठाई गई। सुप्रीम कोर्ट ने बेसिकली बोला दिल्ली पुलिस को कि इसकी एफआईआर वगैरह दर्ज करी जाए, और उससे पहले भी एक कमेटी बिठाई गई थी जिस कमेटी को आप बोल सकते हो that committee was headed by MC Mary Kom, ठीक है। चलिए अब उस कमेटी और आ, के फाइंडिंग्स जानने से पहले मैं बता दूं कि जितने भी और Olympic medalist हैं, जैसे हमारे नीरज चोपड़ा हुए, अभिनव बिंद्रा, ये सब लोग जो है यहाँ पर सपोर्ट कर रहे हैं इन wrestlers की। उस उस कमेटी के बारे में बताते हैं क्योंकि वो बड़ी इंपॉर्टेंट है। वो कमेटी बिठाई गई और the print यहाँ पर आप देख सकते हैं तेरह अप्रैल की ये बात है जब the print ये छापता है। उस कमिटी the print के माध्यम से हमें पता चला कि उस कमेटी की क्या फाइंडिंग्स है, ठीक है। इन्होंने सिर्फ कमेटी के बारे में छापा है, इनका खुद का कोई ओपिनियन नहीं है। कमेटी के जो फाइंडिंग्स हैं वो बहुत चौंका देने वाले आए हैं, जहां पर ये लिखा हुआ है कि sexual harassment allegations against Brij Bhushan, जो WFI चीफ है, कुड नॉट बी प्रूव्ड. वो जो भी एलिगेशंस लगे हैं वो नहीं प्रूफ करे जा सके हैं, यानी वो प्रूफ नहीं हुए, ठीक है, जो है प्रॉपर प्रूफ्स नहीं है, ठीक है। सो ये नहीं प्रूफ हो सके। उसके साथ साथ इन्होंने ये भी लिखा है कि जब ये पूरी इंक्वायरी कर रहे थे तो उनके सामने आया एक फिजियोथेरेपी का नाम, एक फिजियोथेरेपिस्ट एक लड़की थी उनका नाम, जहां पर जहां पर आप बोल सकते हो कि पहले तो उन्होंने you know बातें सुनने को आई थी कि आ, जो बृजभूषण है उन्होंने एक फिजियोथेरेपिस्ट को जो है अपने आ, पास जो है मसाज के लिए बुलाया कि उनको बैक पेन है तो मसाज के लिए उनको बुलाया, बट बाद में जब है जब उनसे पूछा गया, उन फिजियोथेरेपिस्ट से पूछा गया तो उन्होंने जो है मना कर दिया। अब वो सच में ऐसा था या उन्होंने डर के मना कर दिया, इस चीज़ के बारे में हम यहाँ पर कुछ भी नहीं बोल सकते क्योंकि ऐसी कोई रिपोर्ट नहीं आई है। रिपोर्ट में जो लिखा गया है वो सिर्फ यही लिखा गया है कि उस फिजियोथेरेपिस्ट ने मना कर दिया, ये बोला कि नहीं ऐसा कुछ नहीं हुआ था, मसाज के लिए नहीं, सिर्फ एक टैबलेट के लिए जो है, पेन किलर के लिए जो है यहाँ पर बुलाया था या पेन किलर मैंने दी थी, सिर्फ उससे ज़्यादा कुछ नहीं हुआ। उसके साथ साथ यहाँ पर विनेश ने यह भी क्लेम करा है कि जो बृजभूषण है उसने उनको टच किया था इनअप्रोप्रिएटली टर्की में, और फिर जब बाद में जाँच हुई तो ये पता चला कि it was found that Vinesh had not competed in Turkey उस साल, ठीक है। फिर उन्होंने बाद में, विनेश ने जो है बाद में अपनी स्टेटमेंट चेंज करी और ये बोला कि नहीं, ये 2016 की मंगोलिया की मैं बात कर रही हूँ जब ये एपिसोड हुआ था। उसके साथ साथ Sakshi Malik, I am sure आप जानते होंगे, Olympic medalist हैं, उन्होंने भी ये बोला कि Brij Bhushan hugged her in 2015, inappropriately he hugged her in 2015, ठीक है। और बाद में जो है बाकी सारी चीज़ें बातें बोली। तो बहुत सारी ऐसी लड़कियां हैं, अभी फ़िलहाल कुछ सात ऐसी लड़कियां हैं जिन्होंने आगे से जो है कंप्लेन करी है, और ये भी बहुत सारी लड़कियां बोल रही हैं कि बहुत सारी ऐसी लड़कियां जो भी कंप्लेन नहीं कर पा रही हैं। देखिए, सौ बातों की एक बात है, अभी जो है इस पे जितनी भी इन्वेस्टिगेशंस वगैरह हैं वो चल रही हैं, दोनों ही साइड्स हैं। कुछ लोग ऐसे बोल रहे हैं कि अगर ऐसा सच में हो रहा था तो ये दस साल से चल रहा है, इसको क्यों होने दिया, पहले क्यों नहीं आए, है ना, अब और क्यों जो है ये सारे मिलजुल कर रहते थे, एक दूसरे के फंक्शंस अटेंड करते थे, अगर ऐसा कुछ हो रहा था तो। तो एक वो वाली साइड भी है, एक इनकी साइड भी है, जो मैंने आपके यहाँ पर जो है दोनों ही साइड्स बताने की कोशिश करी है। खैर लास्ट में बस यही बोलना चाहूँगी कि we really hope कि जो भी हो हम इन्वेस्टिगेट करें, इसकी तह तक पहुंचे और जो भी कल्प्रिट हो उसको कड़ी से कड़ी सजा दी जाए, यही मेरा कहना है। और अगर आपको मुझसे जुड़े जुड़े रहना है और ऐसे ही टॉपिक्स पढ़ने हैं तो ये मेरा टेलीग्राम चैनल है G N current affairs by Pinky Yadav ma'am, आप मेरे साथ यहाँ पर जुड़ सकते हैं। आज के लिए इतना ही, thank you so much.